आईए जानते हैं चाणक नीत की दस बिसेस बातें आचार चाणक प्रकांड बिद्वान थे वे स्वाभिमानी सयमी तीछन बुद्ध एवं पके इरादे वाले युग द्रिश्टा थे उनका जीवन सादा जीवन उच्च बिचार का सही प्रतीक था क्योंकि वे जीवन को सादगी पूर्ण जीना पसंद करते थे चाणक के का ब्यक्तित तो सभी के लिए अनुकरणी एवं आदर्स है चाणक कनीत हम सभी के जीवन के लिए भी बहुत जादा उप्योगी है आईए जानते हैं चाणक कनीत की दस बिसेस बातें पहला है जिस ब्यक्ति के पास दया और धर्म नहीं है उससे हमेशा दूर ही रहना चाहिए दूसरा है जिस पतनी के चहरे पर हर दम घ्रणा है जिन रिष्टेदारों के पास प्रेम नहीं है उनसे हमेशा दूर ही रहना चाहिए तीसरा है जब तक सरीर स्वस्थ और आपके नियंतरण में है उस समय आत्म साक्षातकार के लिए उपाय अबस्ही कर लेना चाहिए क्योंकि मृत्त के पस्चात कोई कुछ भी नहीं कर सकता है चौथा है बिद्या अरजन करना एक कामधेन के समान है जो मनुस्थ को हर मौसम में अमरित प्रदान करती रहती है पचमा है पतनी वही अच्छी कहलाती है जो पति को प्रसंद करने वाली सुचिपूर्ण पारंगत सुध और सत्यवादी है चठमा है जिस ब्यक्ति के घर में पुत्र नहीं है उसका घर उजाड है जिसका कोई संबंधी नहीं है उसकी सभी दिसाएं उजाड है मूर्ख ब्यक्ति का हिर्दय उजाड है निर्धन ब्यक्ति का तो सब कुछ उजाड है सतमा है जिस अध्यात्मिक सीख का आचरण नहीं किया जाता वह अध्यात्मिक एक जान जहर के समान होता है अठमा है जिस गुरू के पास अध्यात्मिक एक जान नहीं है उस गुरू से हमेशा दूर ही रहना चाहिए नुमा है निर्धन ब्यक्ति के लिए लोगों का किसी सामाजी किया ब्यक्तिगत कारिकरम में एकत्र होना जहर के समान होता है दसमा है जिस ब्यक्ति का पेट खराप होता है उस ब्यक्ति के लिए भोजन जहर के समान होता है और भी ऐसी रोचक रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें तथा बेल आइकन दबाना ना भूले ठीक है धन्यवाद